हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको आपके Freecharge एप्लीकेशन का रजिस्टर mobile number change करना है तो कैसे कर सकते हो। How to change register mobile number in a Freecharge, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और अगर आप भी Freecharge का एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये वीडियो डेफिनेटली देख लीजिए, क्योंकि आपको इस वीडियो का कहीं ना कहीं आगे यूज़ होने वाला है। तो बिल्कुल ऐसे ही वीडियोज़ आगे भी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर देना और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक कर देना। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों तो सबसे पहले आपके Mobile में Freecharge का एप्लीकेशन होना ज़रूरी है। अगर नहीं है तो प्ले स्टोर में जाइए, उसे इंस्टॉल कर लीजिए और बिल्कुल आपको उस, उसी रजिस्टर mobile number से आपको लॉगिन होना है जिसे आपको चेंज करना है। और बिल्कुल आप सेम प्रोसेस आप कंप्यूटर पे भी कर सकते हो Freecharge के वेबसाइट में जाके। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने Freecharge का एप्लीकेशन ओपन कर दिया है और यहाँ पे बिल्कुल आपके सामने ऐसा ही पेज आएगा जहाँ पे आपको नीचे My Account का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे Account का ऑप्शन जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए Edit Profile का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए अपडेट पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप चेंज पासवर्ड भी कर सकते हो। नीचे दूसरा ऑप्शन दिया गया है, लेकिन हमें mobile number change करना रजिस्टर, तो बिल्कुल आपको अपडेट पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपका नाम दिखाएगा, यहाँ पे जो भी mobile number दिया गया है वो दिखाएगा। हालांकि जो भी mobile number दिया है रजिस्टर है वो बोर्ड में नहीं दिखाएगा, लेकिन उसके साइड में आपको चेंज का ऑप्शन मिलेगा जो बोर्ड में दिखाई देगा, यानी कि उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है तो मैं बता देता हूँ इन्फॉर्मेशन क्या है। बिल्कुल आपके पास पुराना mobile number होना ज़रूरी है, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब भी आपने Freecharge account बनाया होगा तभी आपने एक ईमेल एड्रेस दिया होगा, तो बिल्कुल यहाँ पे OTP आने वाला है उस ईमेल एड्रेस पे। अगर आपके पास mobile number नहीं है आपके Mobile में, और अगर आपके पास mobile number है पुराना वाला आपके Mobile में, तो बिल्कुल यहाँ पे ऑटोमेटिकली OTP detect कर लेगा। अगर नहीं है आपके पास mobile number पुराना वाला तो बिल्कुल आप ईमेल एड्रेस पे जाइए, वहाँ पे OTP आएगा, बिल्कुल आप वो उसे यहाँ पे इंटर कर लेना। तो चलिए यहाँ पे मैं प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे प्रोसीड के ऊपर क्लिक करूँगा यहाँ पे आप एक बार चेक कर लीजिए कि यही आपका ओल्ड number है और Request OTP के ऊपर क्लिक कर लीजिए। नीचे इन्फॉर्मेशन दी गई है, we will send an OTP to, ये number दिया गया है और ईमेल एड्रेस दिया गया है। तो मैं यहाँ पे Request OTP के ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा यहाँ पे बिल्कुल OTP आ चुका और यहाँ पे OTP ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है क्योंकि वो पुराना mobile number मेरे इसी Mobile में है। अगर नहीं है तो आप चेकआउट कर लीजिए, जिस भी Mobile में होगा उसके ऊपर OTP ज़रूर आएगा। या फिर आपके पास पुराना Mobile नहीं है तो बिल्कुल आप ईमेल एड्रेस में चेकआउट कर लीजिए OTP number और आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए यहाँ पे डायरेक्टली मुझे न्यू Number पूछ रहा है तो मैं नया Number यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने न्यू Number एंटर कर दिया और यहाँ पे Request OTP के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों नया Number भी आपके पास होना ज़रूरी है क्योंकि उसके ऊपर भी OTP आएगा। और बिल्कुल यहाँ पे देख सकते हो OTP पूछ रहा है तो कुछ ही सेकंड्स में OTP भी आ गया है और बिल्कुल आप देख सकते हो तो चेंज हो गया है मेरा Number. जी हाँ दोस्तों दोस्तों तो इस तरह से आप बिल्कुल आपके Freecharge का रजिस्टर mobile number change कर सकते हो कुछ ही टाइम में, कुछ ही सेकंड्स में। जी और यहाँ पे देखिए आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। बिल्कुल आप यहाँ से आपका Freecharge का रजिस्टर mobile number change हो चुका है। जी दोस्तों ये सिंपल सी प्रोसेस थी, लेकिन रिक्वेस्टेड वीडियो है इसलिए मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया होगा मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ आपके लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो thank you for watching my video, bye bye, see you, take care guys.